हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब मैं रितु संदू आज एक निव वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें मैंने चिकन में जो डिजाइनिंग सेट करी है चिकन के बेस के उपर कुछ डिजाइन सेट किये हैं वो मैं आपको दिखाना चाहूंगी बहुत ही प्यारे डिजाइन्स बन और इस पर हमने सारा लेस के साथ ही वर्क किया हुआ है कली स्टाइलिंग में हमने लेस लगाई है वाइट कलर की बिकॉज इसका जो कलर ब्लू के साथ वाइट ही आ रहा था तो हमने वाइट लेस लगाई है थ्री लेस हमने स्लीव पर लगाई है दो कली की तरह लगाई है नेक को भी हमने लेस के साथ ही आउटलाइनिंग दी है, घेरे पे हमने थोड़ी सी अलग सी लेस लगाई है, वाइट कलर में ही डिजाइन उसका चेंज किया है, फ्रांट और बैक हमने वाइट लेस इस पे रखी है, और इसी तरह हमने स्लीज पी डिजाइन इसका किया है, चि इसमें हमने यह सारे लेस के ही कलर्स है यह लेस ही है और कलर्स में आती है तो मैंने इसको इस स्टाइलिंग में नेक पे रेडी किया है यह लेस वाला वर्क और स्लीज पे रेडी किया है चिकन फैब्रिक के साथ मैंने लेस के साथ यह वाला डिजाइन इस पे सेट किया है इस यह स्कंट इमें हमें प्रता रावजर हम में वी किये तक साय वाहने टो게 ले सिंगल कुडता हूं या बोड़ा हिएवाई उसके रखार िस में स्टेट था देक अर इसके में अभी लेस्ट क्या है चिकन फैबरिक के उपर ही मैं आपको दिखाती हूँ मैरून कलर के साथ हमने इस पे भी लेसिज ही लगाई है लाइनिंग ली है इसके साथ शिर्ट के उपर और इस तरह एक फ्लावर वाली लेस थी उसको हमने स्लीज पे दिया है कलर है नहनस हो रहा है मस्टर और बेरूल नेट के साथ हमने लेसिंग दी है साथ में एंकर कर दी है इसके साथ ग्रीन इंड यलो कलर की बैननेक के साथ है चिकन में ये सिंपल सोबर डिजाइनिंग बहुत अच्छे लगते है चिकन में हमने एक और रेडि किया है यह fabric हम sale भी कर रहे हैं मेरे पास इसके colors भी available है इस पे भी मैंने patching ही करी है cord set यह ready हुआ है short length के साथ इसमें हमने lining हमने taftे की दी है नीचे इसके cut work था as it is तो हमने यह गेरे पे आगे पीछे ले लिया sleeves पे भी see-through रखके without lining और इस तरह से इसकी जो cuts है जो की already हकूबा में आते हैं तो sleeves और front bag घेरे पे लिये और हलकी से हमने इसमें टचिंग दे दिया flowers की trousers जो है इसके साथ हमने बिल्कुली simple रखा है इसी fabric में हमारे पास colors भी available है 3-4 shades है हमारे पास blue तो आपने देखी लिया lavender color है एक sky blue है और एक shade और है हमारे पास इसमें pink color तो pink को हमने बिल्कुली regular रखा है बिल्कुल simple रखा है इसके साथ trouser भी हमने plain ही रखी है और नीचे इसके cut work था और shirt ready करी है long shirt है sleeves हमने बिल्कुल simple रखी है इसमे chicken fabric में और trouser पे हमने just cuts cuts दिया है क्योंकि बिल्कुली simple रखी है इसके साथ हमने दुपट्टा ready किया है एक हमने normal suit के उपर chicken fabric add करके work किया है घेरों पे work किया है और neck पे भी हमने chicken fabric यूज किया है यहाँ पे हमने इसको see-through रखा है साथ में lacing दे दी और sleeves पे हमने जो इसका lower था उसका work बचा हुआ था वो हमने sleeves पे दिया क्योंकि इसका जो lower था वो इस तरह से work वाला lower था और इसमें से stuff हमने थोड़ सा save करके हमने sleeves पे add करा है extension की तरह use किया है और साथ में हमने इसमें lacing दे दी जो कि joint की तरह ना लगते हुए insertion करके उसके साथ designing दे दी इस तरह से ये chicken fabrics में हमारे पास dresses ready हुए है एक chicken में हमारे पास और है set ready हुआ कुड़ता है ये भी single इस पे हमने embroidery करवाई है और साथ में कुछ lacing दी है ये वाली lace लगी हुई है neck के साथ और यहां पे हमने flower embroidery के साथ ready कर दिया है chicken का कुड़ता है single कुड़ता है ये भी और sleeves और neck को हमने इस तरह से embroidery के साथ और laces के साथ कुड़ते को ready कर लिया है ये हमारे chicken fabrics के dresses ready हुए थे मैं अपनी dress आपको दिखाना चाहूंगी मैंने एक naira style में yoke के साथ gather नहीं लिये हैं बट इसमें मैंने कली ली है कलीयां डाल के मैंने इसको आलिया style रखा है और इसमें मैंने long and short का concept रखा है front थोड़ा short है और back से मैंने इसको long कर दिया और साथ ने हमने lacing दी है neck पे lacing है गहरे पे lacing है जो इसका नीची वाली hemline है और sleeves पे भी मैंने double lacing दी है trousers पे मैंने design दिया है crossing करके laces के साथ ही सारा मैंने ये style ready किया है, simple neck है, yoke style में जिसको alia style बोलते हैं, यहाँ पे ग्यादर्स डलती हैं, बट मैंने ग्यादर्स नहीं prefer की, इसमें मैंने कलियां डालके frocky style देखे, long shot करके ये वाला dress डेडि किया है कैसी लगी मेरी आज की ये वीडियो आपको comment करके जरूर बताएगा, मेरी वीडियो बहुत लेट हुई थी last time, अब मैं regular रहूंगे ये वीडियो के लिए, thank you so much